मौसमी गर्मा में आड़ू खाना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel Healthy Tips Diary. Viewers, आज हम अपनी वीडियो में डिस्कस करने वाले peach आड़ू के बारे में, आड़ू के benefits के बारे में। आड़ू बहुत ही ज़्यादा लजीज होता है और बहुत से लोगों का फेवरेट भी होता है। चलिए व्यूअर्स, आइए आज हम डिस्कस करते हैं आड़ू के बारे में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दें। आड़ू की ठंडी तासीर से हमारे जिस्म में गर्मी की शिद्दत कम होती है। मौसमी गर्मा परेशान कुन होता है, लेकिन इस मौसम के फल बड़े ही मुफीद, मुनफरद और सेहत बख्श होते हैं। इन्हीं फलों में एक छोटा और मज़ेदार फल आड़ू भी है, जो हमारी मजमूई सेहत को बेशुमार फ़वाइद देता है। आड़ू की ठंडी तासीर से हमारे जिस्म में गर्मी की शिद्दत कम होती है और हमारी आंखों की बीनाई भी बेहतर होती है। आड़ू आयरन, मैग्नीशियम, पोटाशियम, कॉपर और जिंक से भरपूर होता है। इसमें मोटापे और जिस्म में सूजश यानी इन्फेक्शन से बचाव की खासियत होती है। आइए जानते हैं कि कुदरत ने अपने इस फल में दीगर कौन से फ़वाइद छुपा रखे हैं। Peach benefits. Peach एक मशहूर फल है जो मौसम गर्मा में पाया जाता है और इसकी मुख्तलिफ फ़वाइद हैं जो सेहत बख्श और मुफीद होते हैं। चंद अहम फ़वाइद मंदरजा ज़ैल है। पेट की खराबियों का इलाज। Peach में फाइबर की भरमार होती है जो हज़म कारकर्दगी को बेहतर मदद फराहम करती है और पेट की खराबियों को दूर करती है। जिल्द की हिफाजत। Peach में विटामिन सी, विटामिन ए और विटामिन ई की भरमार होती है जो जिल्द की हिफाजत करती है और जिल्द को नरम मुलायम बनाती है। दिल की सेहत की हिफाजत। Peach में पोटाशियम की भरमार होती है जो दिल की सेहत की हिफाजत करती है और कुव्वत दिल को बढ़ाती है। ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना। Peach में फाइबर और antioxidants की भरमार होती है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद फराहम करती है। आंखों की सेहत की हिफाजत। Peach में विटामिन ए, विटामिन सी और आयरन की भरमार होती है जो आंखों की सेहत की हिफाजत करते हैं और नज़र को बेहतर बनाते हैं। मोचों के दर्द की कमी। Peach में एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियात की भरमार होती है जो मोचों के दर्द को कम करने में मदद फराहम करती है। वज़न कम करने में मदद फराहम करना। Peach कम कैलोरी फल है जो वज़न कम करने में मदद फराहम करता है और जिस्म की कमी को रोकता है। कुव्वत मुदाफ़त बढ़ाना। Peach में विटामिन सी और विटामिन ए की भरमार होती है जो कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाती है और बीमारियों से महफूज रखती है। हड्डियों की हिफाजत करना। Peach में vitamin C, vitamin A, vitamin K और मिनरल्स की भरमार होती है जो हड्डियों की हिफाजत करती है और हड्डियों को मजबूत बनाती है। ये फ़वाइद peach की मुख्तलिफ़ किस्मों के लिए मौज़ूं होते हैं। अलबत्ता हमेशा याद रखें कि माकूल मिकदारों में peach का इस्तेमाल करें और अगर आपको किसी ख़ास बीमारी या हालत की वजह से मुश्किलात हो तो पहले अपनी डॉक्टर से मशवरा करें। Peach benefits for skin. Peach जिल्द के लिए बेहतरीन फ़ायदेमंद साबित होता है और इसकी मसाले जिल्द की खूबसूरती को बेहतर बनाते हैं। चंद अहम फ़वाइद मुंदरजा ज़ैल है। जिल्द की हिफाजत। peach में विटामिन सी, विटामिन ए और विटामिन ई की भरमार होती है जो जिल्द की हिफाजत करती है और जिल्द को नरम मुलायम बनाती है। बालों की हिफाजत। peach में पोटाशियम, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स की भरमार होती है जो बालों की हिफाजत करती है और बालों को मजबूत बनाती है। दाग धब्बों का इलाज। peach में एंटीऑक्सीडेंट की भरमार होती है जो दाग धब्बों को कम करती है और जिल्द को साफ और खूबसूरत बनाती है। जिल्द की खूबसूरती में इजाफा। peach को चेहरे पर लगाने से जिल्द की खूबसूरती में इजाफा होता है और चेहरे को तरोताज़ा बनाता है। झाइयों का इलाज। peach में बीटा कैरोटीन और विटामिन के और विटामिन ए की भरमार होती है जो झाइयों के इलाज में मदद फराहम करती है। दिमागी सेहत की हिफाजत। peach में बीटा कैरोटीन और विटामिन बी सिक्स की भरमार होती है जो दिमागी सेहत की हिफाजत करते हैं और दिमाग की कमी को रोकते हैं। जिल्द के सोजिश का इलाज। peach में एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियात की भरमार होती है जो जिल्द के सोजिश को कम करने और कम करती है और जिल्द को चमकदार बनाती है। खुश्क जिल्द की हिफाजत। peach में विटामिन ए की भरमार होती है जो खुश्क जिल्द की हिफाजत करती है और जिल्द को नरम मुलायम बनाती है। नमकीन जिल्द की नमी। peach में पोटाशियम की भरमार होती है जो नमकीन जिल्द की कमी को दूर करती है और जिल्द को मजबूत बनाती है। ये फ़वाइद peach के इस्तेमाल से हासिल होते हैं और आप इसे मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं, मसलन peach को खाना, peach के छिलके को पीसना या peach को चेहरे पर लगाना। अलबत्ता हमेशा याद रखें कि माकूल मिकदार में peach का इस्तेमाल करें और अगर आपको किसी ख़ास बीमारी या हालत की वजह से मुश्किलात हो तो पहले अपने डॉक्टर से मशवरा करें। तो व्यूअर्स, ये थे peach आड़ू के benefits जो कि मैंने आप सबके साथ शेयर की। I hope you like it. अगर मेरी वीडियो आप सबको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दें एंड आप सबसे रिक्वेस्ट है जिसने मेरा अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दी एंड बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सो व्यूअर्स, फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।